नमस्ते किसान भाइयों, आज मैं आपको खरबूज की खेती कैसे की जाती है शुरू से लेकर शुरू के पंद्रह दिनों तक मैं आपको ये सब कुछ बताने वाला हूँ। खरबूज की खेती हमारे उत्तर भारत में अभी शुरू होना शुरू हो जाएगी, तो इसके बारे में पूरी जानकारी, पूरा शेड्यूल, जो पेस्टिसाइड का शेड्यूल होता है और जो ड्रिंचिंग का ड्रिंचिंग का जो शेड्यूल होता है उसके बारे में पूरी तरह जानकारी देने वाला हूँ। आप बने रहिए मेरे साथ Apni Kheti Apni Pragati यूट्यूब चैनल के ऊपर, और मैं हूँ प्रमोद निकम। जुताई तो अच्छी होनी चाहिए, अगर जुताई अच्छी होती है तो ये अपनी फसल अच्छी उगती है, उगती है। तो इसीलिए जुताई बहुत अच्छी होनी चाहिए। हमने जो ये जुताई कर ली है, ये ट्रैक्टर के ज़रिए जुताई कर ली है। जुताई करने के बाद ट्रैक्टर से ही हमने बेड छोड़ के लिया है। बेड छोड़ने के बाद इसको अभी बेड छोड़ने के बाद हमने पूरी अपने खेत में लैटरल बिछा की बिछा के ली और उसके बाद उसका टेस्टिंग करना शुरू कर दिया। और टेस्टिंग इसलिए करना पड़ता है मेरे भाइयों, टेस्टिंग एक बार हम लोग मल्चिंग पेपर जब इसको इसके ऊपर बिछाते हैं तब जो लैटरल रहती है वो अंदर रहती है, इसीलिए उसका टेस्टिंग पहले से होना बहुत ज़रूरी होता है। इसीलिए उसको पहले टेस्ट करवा के लिया और उसी के बाद में हम लोग अभी मल्चिंग पेपर बिछाने वाले हैं। अभी अब उसका भी आगे वीडियो दिखाता हूँ मैं आपको। उसी के बाद हम लोगों ने बेड के ऊपर सही तरह से मल्चिंग पेपर बिछा के लिया। मल्चिंग पेपर इसलिए कि जो घास रहती है हमारे खेत में वो ज़्यादा न उग सके, इसलिए उसको मल्चिंग कर दिया। मल्चिंग पेपर का और एक फ़ायदा ऐसा होता है मेरे किसान भाइयों, जब हम लोग मल्चिंग पेपर डालते हैं तो जब इरिगेशन का जो पानी रहता है वो जो हम लोग लोग लैटरल से देते हैं वो सही तरह से मिलता है पौधों को, और पौधों की वृद्धि जो होती है वो बहुत बढ़िया होती है। इसलिए मल्चिंग पेपर बहुत ज़रूरी होता है। उसके बाद हम लोगों ने पौधों की बोनी कर दी। पौधों की बोनी करने के बाद ट्राइकोडर्मा और सूडोडर्मा प्रति एकड़ एक एक किलो ड्रिंचिंग के माध्यम से छोड़ दिया था। उसके बाद उसको पानी का एक और ड्रिंचिंग दे दिया और पहला जो ड्रिंचिंग रहता है पेस्टिसाइड का वो दे दिया। उसमें हम लोगों ने thiamethoxam twenty five percent W G form वाला दो ग्राम लिया। हम लोग एक्टरा एक तरह बोलते हैं उसको। और दूसरा कंटेंट जो है फफूंदीनाशक ब्लू कॉपर लिया दो ग्राम और अमीनो एसिड जो कंटेंट रहता है ऐसा कोई भी पीजीआर और दो एम एल प्रति लीटर से लिया और उन्नीस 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 ये जो फर्टिलाइज़र की मात्रा है इसको लिया और इसका तीन ग्राम प्रति लीटर लिया और इसका पहला ड्रिंचिंग कर दिया।
उसके बाद एक दिन के बाद हम लोगों ने पहला स्प्रे कर दिया इसके ऊपर। उस पहले स्प्रे में हम लोगों ने thiamethoxam twenty five percent W G formula मतलब इकतारा ज़ीरो पॉइंट फाइव ग्राम प्रति लीटर लिया और ब्लू कॉपर जो फफूंदीनाशक वाला है वो एक ग्राम प्रति लीटर से लिया और जो मार्केट में जाइम आता है वो दो एम एल प्रति लीटर से पी जी आर लिया और इसका छिड़काव हम लोग हम लोग हम लोगों ने पहली बार अपने खरबूज की खेती हो या फिर तरबूज की खेती हो इसके ऊपर लिया। इसके बाद हम लोगों ने जो दूसरा दूसरा ड्रिंचिंग रहता है वो लिया। उसमें हम लोगों ने क्लोरपायरीफॉस पचास परसेंट दो एम एल से लिया। कार्बेंडिजियम जो फफूंदी नाशक है वो दो ग्राम से लिया प्रति लीटर और जाइम जो रहता है दो एम एल प्रति लीटर प्रति लीटर लिया और उन्नीस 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 ये जो फर्टिलाइज़र की मात्रा है ये तीन ग्राम प्रति लीटर से लिया और इसका तीसरा जो ड्रिंचिंग था वो करवा के लिया। उसके बाद एक दिन गैप रहने के बाद हम लोगों ने जो दूसरा स्प्रे रहता है कीटनाशक का वो लिया। उसमें हम लोगों ने acetamiprid twenty percent S P formula zero gram zero point five gram प्रति लीटर लिया और कार्बेंडिजियम फफूंदीनाशक एक ग्राम प्रति लीटर लिया, जाइम दो एम एल प्रति लीटर लिया और इसको सिलिकॉन की मात्रा देनी थी, इसलिए सिलिकॉन एक ग्राम प्रति लीटर लिया और इसका पहला छिड़काव या फिर स्प्रे किया। ऐसे हम लोगों ने दो स्प्रे और दो ड्रिंचिंग लिए। इसके बाद आप देख रहे हैं कितनी बढ़िया फसल आई है। और अभी तीसरे स्प्रे के बारे में आपको मैं बोलता देता हूँ। हर एक ड्रिंचिंग और स्प्रे के बीच में दो या तीन दिन तक गैप रहना बहुत ज़रूरी है। बाद में हम लोगों ने तीसरा जो ड्रिंचिंग था वो लिया। उसमें I B A one gram प्रति पचास लीटर में लिया। जो फफूंदीनाशक mancozeb seventy five percent W P formula दो ग्राम प्रति लीटर लिया। बाद में फिर से हम लोगों ने जाइम जो रहता है वो पी जी आर दो एम एल प्रति लीटर से लिया और बारह इकसठ ज़ीरो तीन ग्राम प्रति लीटर से ये खाद की मात्रा ली और इसका तीसरा ड्रिंचिंग कर दिया। तीसरा ड्रिंचिंग करने के बाद हमें बहुत ही बढ़िया इसका रिज़ल्ट मिला और उसके बाद हम लोगों ने एक दिन गैप रख रख के पहला तीसरा जो स्प्रे था वो फिर से, पहला जो स्प्रे था वो फिर से वापस तीसरे तीसरी बार ले लिया। उसमें हम लोगों ने thiamethoxam twenty five percent W G formula zero point five gram प्रति लीटर एक्तरा बोलते हैं हम लोग उसको वो लिया और फफूंदीनाशक कॉपर ऑक्सीक्लोराइड एक ग्राम प्रति लीटर से लिया और जाइम जो रहता है कोई भी दो एम एल प्रति लीटर से लिया और इसका तीसरा छिड़काव करके हम लोगों ने अपना जो ड्रिंचिंग का और जो स्प्रे का जो शेड्यूल था वो कंप्लीट कर दिया। उसके बाद आप लोग देख रहे कितने बहुत बढ़िया फसल आई है तरबूज की। अभी इसको फीमेल जो फ्लावर रहते वो भी आना शुरू हो गए थे बर्ड। तो बहुत बढ़िया इसका रिज़ल्ट हम लोगों हम लोगों को मिला है। आप भी देख सकते हैं। पत्तों की साइज़ बहुत बढ़िया आई है, ये भी आप देख सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और ऐसे ही नई नई अगर वीडियो आपको देखना है तो अपने चैनल को, Apni Kheti Apni Pragati चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अगर कोई नया वीडियो अगर आपको देखना है तो कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं उसके ऊपर वीडियो बनाने का पूरा प्रयास करूँगा। धन्यवाद मेरे दोस्तों।